तो भाई बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत ही गुड न्यूज़ है, ये बता रहा हूँ आपको, सुन के बहुत ही खुशी महसूस होने वाली है, जो कि सक्षम युवा थे और जो काम कर रहे हैं और जिन्होंने ये भी सोच रहे थे कि कि यार आपके क्वेश्चंस भी रहते होंगे, आप किसी किसी की वीडियो में देख के आए तो भाई क्या हम सक्षम वाले haryana kaushal rojgar nigam में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं? तो उनका रिप्लाई भी आता है कुछ ऐसा हल्का हल्का सा बेकार सा, भाई जैसे ही हमको पता चलेगा हम आपको बताएंगे। लेकिन भाई साहब मैं बता दूं आप लोगों को गुड न्यूज़ ये है कि आप सक्षम वाले भी haryana kaushal rojgar nigam में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जिन्होंने कर लिया है, जैसे कि मैंने भी खुद किया था, और वो टेंशन में भी आ रहे थे क्या यार वो जो मैंने सक्षम वाला एक्सपीरियंस लेटर लगाया था रजिस्ट्रे-, रजिस्ट्रेशन करते वक्त, और भाई क्या वो रिजेक्ट तो नहीं हो जाएगा वगैरह वगैरह, आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन हो गए। और साथ में और तीन चार दिन पहले भी कोई एक मैसेज आया था कि भाई अपना एक्सपीरियंस अपडेट कर लो जल्दी से जल्दी, तो आप वैसे भी टेंशन में आ गए होंगे कि भाई यार सक्षम का लगा रखा था एक्सपीरियंस, हो सकता है कि रिजेक्ट कर दिया है और अपडेट करने के लिए बोला है। तो मैं आप लोगों को क्यूट न्यूज़ बता रहा हूँ कि वो मैसेज भाई सबको आ रहा है, सबको जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर रखा था haryana kaushal rojgar nigam की पोर्टल पे जाके, उन सबको आ रहा है, क्योंकि पीछे से पोर्टल में एक अपडेट आ गया है, एक अपडेट आ गया है, वो अपडेट मैं आपको बता दे रहा हूँ। उससे पहले, उससे पहले ये खुशखबरी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि आप जो सोच रहे हैं कि यार सक्षम वाले नहीं भर सकते, ये तो आउटसोर्सिंग जो पहले ही सरकारी विभाग में काम कर रहे हैं उनके लिए ही है, और बहुत सारी वीडियो आपने देखी भी होगी। लेकिन मैं बता दूं भाई साहब, वो जो आउटसोर्सिंग या डीसी रेट पे जो जॉब होती है, अ, के लिए जो क-, कंडीशन रखी गई है, जो कि haryana kaushal rojgar nigam के अनुसार, उनके नियम के अनुसार क्या है कि आप किसी सरकारी विभाग में काम कर रहे हो पहले, उनके लिए वो म-, वो क्लियर नहीं रखा हुआ है यहाँ पे, क्लियर बिल्कुल भी ये नहीं बता रखा है कि आप सक्षम वाले हो या कहीं और वाले हो या फिर आप डीसी रेट पे पहले काम कर रहे हो, वो मेंशन नहीं है कहीं भी। तो इसका मतलब ये है कि आप सक्षम वाले भी भी haryana kaushal rojgar nigam की साइट पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और जिन्होंने नहीं किया है, जाके अभी भी टाइम है, कर लो, कोई परेशानी हो रही है। मैंने भाई, मैंने सुना है, कोई बता रहा है यार ये तो गलत बता रहा है भाई, ये तो सक्षम वालों के लिए नहीं है, मैंने सुना है भाई, वो बोल रहे हैं कि नहीं है। और भाई भाई तेरी वीडियो के चक्कर में ये ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। यार अगर रिजेक्ट होता है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर सक्षम वाले रजिस्टर रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं तो क्या होगा ज़्यादा से ज़्यादा? अगर उनके मुताबिक सही नहीं है ये भाई, अलाउड नहीं है सक्षम वाले, तो क्या करेंगे वो? ज़्यादा गोली मार देंगे यार, वो कमाल है यार, क्या कर देंगे वो? ज़्यादा से ज़्यादा रिजेक्ट कर देंगे हमारी एप्लीकेशन, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं है, जेल भी नहीं डालेंगे हमें कि चल भाई जेल में डाल दो। रजिस्ट्रेशन किया है मैंने, कुछ नहीं किया। अगर उनके हिसाब से आ, हम सक्षम वाले नहीं अप्लाई कर सकते तो हमारा कुछ नहीं बिगाड़ने वाले वो, कुछ नहीं करेंगे आपका, कुछ नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देंगे भाई, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते वो। खैर ये टेंशन वाली बात नहीं है, हम सक्षम वाले कर सकते हैं भाई, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मैं भी खुद एक सक्षम वाला हूँ तो मैंने भी किया है। और भाई ये खुशखबरी खुशखबरी ये है कि अरे यार मैं बता रहा हूँ, ठीक है, जिन्होंने अभी अभी सबको मैसेज आ रही है भाई, जिन जिन ने रजिस्ट्रेशन कर रखा है haryana kaushal rojgar nigam में पोर्टल में कर रखा है, उनको सबको दे रहे हैं भाई मैसेज को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, सबको दे रहे हैं सबको। तो वो दे रहे हैं कि क्योंकि एक पोर्टल पे एक नया अपडेट आया है, वो स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे। कुछ जैसे ही आप अपना नंबर डालोगे और आपको एक ओटीपी आएगा आपके रजिस्ट्रेशन नंबर पर, तो वो ओटीपी आपने भर देना है और फिर आपके पास चार स्टेप नज़र आएंगे पोर्टल पे। तो आपने कुछ छेड़ा छाड़ी नहीं करनी है, सिर्फ आपको चार स्टेप तक जाना है। आप जैसे ही खोल दोगे तो सेकंड स्टेप पे हो गए आप, पायदान पे हो गए, फिर थर्ड पे टच कर देना, फिर चौथे पे स्टेप पे टच कर दोगे। सॉरी भाई, गले में कुछ दिनों से खांसी है, सॉरी भाई। तो चार जो लास्ट का चार स्टेप है, अगर उसका आप आप खुद से कर सकते हैं भाई, आप अपने मोबाइल से खुद कर सकते हैं। आप किसी सेंटर पे, सीएससी सेंटर पे जाके मत कराना, खाम खाम के बीस रुपये ले लेगा। मेरे दोस्त ने किया था, उसके बीस रुपये ले लिए थे छोटे से काम करने के लिए। आप अपने मोबाइल से भी इसको कर सकते हैं, कोई टेंशन वाली वो बात है नहीं, आप अपने खुद से भी कर सकते हैं। सारे फ़ोन यार, फ़ोन से भी सब कुछ है। फ़ोन तो भाई हाई फाई हो गए आजकल, कुछ भी कर लो फ़ोन से।
तो मैं कह रहा हूँ कि जो वो स्टेप फोर है, जैसे ही आप स्टेप फोर पे टच कर दोगे तो एक पेज खुल के आ जाएगा। उसमें ये बताया गया है कि आप जो आपने रजिस्ट्रेशन किया है, आपको जो डीसी रेट पे जो जॉब आएगी वो कहाँ करने वाले हो। तो अपनी अपनी सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट आप उसके अंदर रेफरेंस कर दो ताकि उनको आसानी हो जाए कि जिस जिस एरिए में, जैसे कि रोहतक में है, रोहतक में कोई जॉब निकलेगी तो आपको जो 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 रोहतक वाले सारे रेफरेंस दिया हुआ है, जॉब रेफरेंस दिया हुआ है, तो वो उनको आसानी होगी आपको कांटेक्ट करने में कि ये कैंडिडेट रोहतक के हैं और जो भी रोहतक में ही लगाएँ। क्योंकि पहले ऐसा हुआ था कि भाई रोहतक में नहीं तो भाई वो कहीं और क्रॉस कर जाते थे, सोनीपत चले जाते थे डीसी रेट में, हरियाणा के किसी और स्टेट डिस्ट्रिक्ट में चले जाते थे। तो भाई जॉब तो चाहिए थी ना। अब सरकार ने क्या कर दिया, वो डिस्ट्रिक्ट वाइज अपने एरिया के हिसाब से वो आपको जॉब देने वाले हैं, जो कि बहुत ही सही किया है हरियाणा सरकार ने। Thank you so much. यार गला काफ़ी ख़राब हो गया, सॉरी यार, ज़्यादा बोलने लग गया हूँ ना इसलिए। तो हरियाणा सरकार ने कर दिया है डिस्ट्रिक्ट वाइज में आपको जॉब देंगे, आपको उनको सबसे पहले रेफरेंस किया जाएगा, सबसे पहले उनको जॉब दी जाएगी जिनकी इनकम बहुत ही कम है। इसलिए तो जब आप रजिस्ट्रेशन करते हो तो सबसे पहले आपको फैमिली आईडी डालनी होती है, तब जाके अपना सारा का सारा डेटा पैच हो जाता है, सारा सारा आ जाता है, उसमें इनकम भी, रियल इनकम भी उसमें शो हो जाती है, जिससे सरकार को पता चल जाता है कि आप इस जो haryana kaushal rojgar nigam की पोर्टल के अनुसार आपको पहले दिया जाएगा। मैं कहने का मतलब है कि इनके पॉइंट रखे गए हैं, अब जिनके जिनकी इनकम बहुत ही कम होगी उनको सबसे ज़्यादा पॉइंट मिलने के चांसेस हैं क्वालिफिकेशन के हिसाब से। बहुत सारा इसका वो है डिटेल, आप पोर्टल की साइट पे जाके भी आप चेक कर सकते हो। सारे के सारे इंटरेक्शन सारे के सारे आ रहे हैं, क्या ऐसे जॉब लिख आप। अब ये भी देखा गया कि इसके अंदर बहुत बढ़िया चीज़ ये सामने आई है कि बढ़िया है कि अब एज के अनुसार भी आपको जॉब सबसे पहले कि जिनकी एज मेरी की तरह, जैसे कि मेरी एज बढ़ रही है और जॉब नहीं मिल रही है, जिनकी उम्र बढ़ रही है लेकिन जॉब नहीं मिल रही है, तो उनको सबसे पहले उसके पॉइंट सबसे पहले जाते हैं और उसको सबसे पहले जॉब के लिए रेफरेंस किया जाएगा। और इनकम में जिसकी फैमिली इनकम बहुत ही कम है, उनको सबसे पहले रेफरेंस किया जाएगा जॉब के लिए। तो मैं आ, मुझे ये भी पता चला है अभी अभी कि इनके भी टेस्ट भी होने चाहिए। अब घबराओ मत कि वे एंट्रेंस टेस्ट होंगे इसके, घबराने की ज़रूरत नहीं है, बड़ा इजी सा होगा, कोई भी बच्चा उसको आसानी से कर देगा। छोटा सा टेस्ट होता है, द, द सौ नंबर का, बस इजी क्वेश्चंस आएंगे, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि आप, तो मैं ये बता रहा हूँ कि आप इसको जो जिन जिन को ये मैसेज आ रहा है, ये भाई साहब तीस तारीख मैंने आ, पता किया है कि तीस तारीख से पहले पहले, तीस तारीख से पहले पहले आप इसको अपडेट कर लो। आप जो कि मैंने बताए थे ना, फोर स्टेप होते हैं, फोर स्टेप पे जाके जैसे कि आप खोल दोगे, ओ टी पी कर दोगे तो फोर पोर्टल खुल के आ जाएगा, तो आप सेकंड स्टेप पे होंगे, फिर थर्ड स्टेप पे कर देना, फिर चौथे स्टेप पे कर दोगे तो आपको एक पेज खुल के आ जाएगा। फिर अपने अपने टर्म एंड कंडीशन पे टिक करके आगे बढ़ जाना, सबमिट हो जाएगा अच्छी तरह से। क्योंकि भाई मैं दिखा नहीं सकता, क्योंकि ये सरकारी साइटें हैं, अगर मैं स्क्रीन रिकॉर्ड करके आप लोगों को दिखाना चालू कर दूंगा तो मेरा चैनल खतरे में आ सकता है। भाई प्लीज़ मैं दिखाऊंगा नहीं, आप मेरी इस बात को समझ लो क्या कहना चाह रहा हूँ कि जैसे ही जैसे ही आप अपना मोबाइल नंबर डाल के आपको ओ टी पी आएगा नंबर पे, रजिस्टर जो आपका रजिस्टर नंबर है उस पर एक ओ टी पी आएगा, ओ टी पी डालते ही आपका एक सीधे ही एक जो साइट खुल जाएगी और आप सेकंड आप सेकंड सेकंड स्टेप पे होंगे, फिर आपने थर्ड स्टेप पे करना है, फिर चौथे स्टेप करना है, कुछ नहीं भरना, बस आगे आगे जाना बस, और कुछ नहीं करना, और कुछ नहीं करना, बस आप किसी तरह से कुछ छेड़ना मत, कुछ भी नहीं छेड़ना, सीधे आपको चौथे स्टेप पे जाना है। चौथे स्टेप पे चले जाओगे आप, चौथे स्टेप पे चले जाओगे एक पेज खुल के आ जाएगा, फिर उसमें आप अपना डिस्ट्रिक्ट रेफरेंस जॉब, आप कहाँ आपको जॉब चाहिए है वो भर देनी है। फिर लास्ट में टर्म एंड चेक करके उसको सबमिट कर देना और आपको एक फीडबैक के तौर पर एक आपके सक्सेसफुल सक्सेसफुल सक्सेस हो आ जाएगा कि आपने पूरी तरह से रजिस्ट्रेशन सक्सेस कर लिया है, आपको पता चल जाएगा। और भाई आपका काम हो गया, आपका टेंशन ख़त्म होगी। और ये थी वीडियो, ये बताना था कि भाई सक्षम वाले भी इसको आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मैं दोबारा से बोल रहा हूँ, जो ये कह रहे हैं ना कि सक्षम वाले नहीं कर सकते, कर सकते हैं। पहले मेरी बात सुनो यार, इसकी कंडीशन क्या है, haryana kaushal rojgar nigam में पोर्टल में अप्लाई करने की क्या कंडीशन है कि सरकारी विभाग में आप किसी तरह कहीं ना कहीं जुड़े हुए हो, काम किया हो, चाहे आपका अप्रेंटिसशिप हो आईटीआई का, चाहे आपका सक्षम हो, या फिर किसी तरह पे, या फिर डीसी रेट पे लग रहे हो, या फिर ऐसे कुछ लग रहे हो, लेकिन आप कहीं ना कहीं आप सरकारी विभाग से जुड़े हुए थे, तो इस मुताबिक आप अपना एक्सपीरियंस लेटर ले सकते हो। आपका बन गया एक्सपीरियंस। जो मैं बता रहा हूँ भाई, ये वो नहीं है कि भाई पाँच महीने का एक्सपीरियंस होगा, तीन महीने का, मैं एक महीने का, भाई साहब मेरा एक महीने का एक्सपीरियंस था, मैंने वो भी अटैच करके लगाया है, अपलोड कराया है, एक महीने का एक्सपीरियंस लेटर लगाया है। तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, चाहे आपका पंद्रह दिन का एक्सपीरियंस हो या फिर आपका छः महीने का हो, एक साल का हो, वो वहाँ पर क्लियर है कि वो ये मेंशन नहीं किया है आपका तीन महीने का एक्सपीरियंस हो या चार महीने का एक्सपीरियंस हो, कुछ नहीं। आप एक बार रजिस्ट्रेशन कर दो, बस आपका काम ख़त्म। फिर उनका काम चालू हो जाएगा कि आपको जॉब देंगे नहीं देंगे, रिजेक्ट होगी एप्लीकेशन वगैरह वगैरह, वो माइन वो उनका पंगा है। आप अपना रजिस्ट्रेशन कर लो, ठीक है भाई, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, कुछ नहीं होने वाला आप लोगों का, ठीक है। आप ये हो जाएगा वो हो जाएगा, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। क्या कंडीशन है वही आपको पता है।